Hello guys, welcome back to my channel easy learning with Himaal. So आज मैं आपको सिखाने वाला हूँ कि LETTER TO THE EDITOR कैसे लिखते हैं। तो बेसिकली मैं आपको बताऊंगा कि एक्चुअल में LETTER TO THE EDITOR होता क्या है, what is the correct format for writing this letter, ठीक है। और मैं आपको इंट्रोडक्शन और एंडिंग पैराग्राफ में कौन से सेंटेंसेस लिखने हैं वो भी मैं आपको बता दूंगा। बाकी आप अपने क्वेश्चन के अकॉर्डिंग चेंज कर सकते हो, ठीक है। तो मैं आपको बता दूंगा कि आपको स्टार्ट इन पर्टिकुलर सेंटेंसेस से लेटर करना है और एंड इन पर्टिकुलर सेंटेंसेस से लेटर करना है, जिससे कि आपके मार्क्स कम से कम कटें। तो जनरली ये टेन मार्क्स का क्वेश्चन आता है, बट इस साल सीबीएसई ने इसको फाइव मार्क्स का रिड्यूस कर दिया, ठीक है। बाकी आपके स्कूल पे डिपेंड करता है कि आपके Syllabus के हिसाब से कितने मार्क्स का क्वेश्चन आने वाला है। उसी वर्ड लिमिट के हिसाब से आपको ये लेटर लिखना है। और जो भी मैं नोट्स यूज़ कर रहा हूँ इस वीडियो में वो मैं अपने Instagram पे पोस्ट करने वाला हूँ, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके आप मेरे Instagram पे मुझे फॉलो कर सकते हो, ठीक है। वहाँ पे आपको यहाँ के नोट्स भी मिल जाएंगे। तो शुरू करते हैं guys, LETTER TO THE EDITOR क्या होता है। So it is written to the editor of a newspaper. So basically क्या होता है, न्यूज़पेपर में एक LETTER TO THE EDITOR column होता है। तो हम लेटर एडिटर को लिखते हैं सो that वो हमारा लेटर उस कॉलम में पब्लिश करे। So it is written to highlight a social issue और अ प्रॉब्लम। तो जनरली कोई सोशल इशू होता है, कोई सोसाइटी से रिलेटेड कोई इशू होता है, ठीक है, जो आप लोगों तक पहुंचाना चाहते हो उसको हाईलाइट करने के लिए LETTER TO THE EDITOR लिखा जाता है। And very important, it is a formal letter. ये एक Formal letter है, इसीलिए आपको ओनली फॉर्मल लैंग्वेज यूज़ करनी होती है, ठीक है। कोई भी एब्रीवेशन या जैसे हम व्हाट्सएप पे लैंग्वेज यूज़ करते हैं, कोई शॉर्ट फॉर्म्स वगैरह यहाँ पे हमें यूज़ नहीं करनी। तो चलो अब इसका फॉर्मेट देखते हैं और फिर एक सॉल्ड एग्जांपल करेंगे। एंड गाइज उससे पहले मैं आपको एक बहुत अमेजिंग फीचर के बारे में बताने वाला हूँ। It is a totally free feature, आप इसको फ्री में एक्सेस कर सकते हो, ठीक है। सो आपको मैं आपको बताने वाला हूँ ask a doubt feature on Unacademy कि कभी भी अगर आप कोई मैथ्स और साइंस के क्वेश्चन में फंस जाते हो, ठीक है, तो और आपको उसका सोल्यूशन नहीं मिल रहा है, तो अब आपको फ्री में उसका वीडियो सोल्यूशन मिल जाएगा विद इन फ्यू मिनट्स। तो चलो जल्दी से मैं आपको बताता हूँ इस फीचर के बारे में। तो बेसिकली Unacademy लेके आया आस्क अ डाउट फीचर। तो ये फीचर बहुत ही कमाल का फीचर है गाइस। तो बेसिकली आपको क्या करना है, देखो प्ले स्टोर से डाउनलोड करनी है Unacademy लर्निंग ऐप, क्योंकि ये ऐप फीचर है जो आपके एंड्रॉयड ऐप्स पे चलेगा। तो आप इस फीचर में क्या है, आपको सिंपली जब आप लॉगिन कर लोगे आपको जाना है आस्क अ डाउट पे। पहला स्टेप है सिंपली आस्क अ डाउट पे जाओ, ठीक है। ये तब आपको यूज करना है जब आपको कोई भी डाउट है, ठीक है। So ask a doubt feature पे जाओ। उसके बाद आपको क्या करना है, उस डाउट की पिक्चर ले लेनी है या, अ, गैलरी से चूज करना है। तो सबसे पहले उस को सेलेक्ट करना पड़ेगा। तो टेक पिक्चर को सेलेक्ट करो, ठीक है, या चूज फ्रॉम गैलरी को सेलेक्ट करो। उसके बाद आपने जो पिक्चर ले ली अपने कैमरे से या गैलरी से सेलेक्ट कर ली क्वेश्चन की, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप क्या है? नेक्स्ट स्टेप है कि आपको क्रॉप कर लेना है। सपोज पर्टिकुलर क्वेश्चन में डाउट है, क्वेश्चन नंबर थ्री में डाउट है, तो थर्ड क्वेश्चन को क्रॉप कर लो और सब्जेक्ट चूज कर लो। तो अब ये फीचर मैथ्स और साइंस के लिए है, तो मैथ्स और साइंस में डाउट है तो सब्जेक्ट चूज कर लो कि मैथ्स है, फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, बायो है, कौन सा सब्जेक्ट है। और उसके बाद आपको बहुत ही जल्द विद इन फ्यू मिनट्स और मैक्सिमम वन और वन एंड हाफ आवर में मिल जाएगा वीडियो सोल्यूशन, प्रॉपर सोल्यूशन आपको मिल जाएगा। तो कभी भी डाउट होता है, पढ़ाई करने बैठते हो, किसी क्वेश्चन में अटक जाते हो, तो सिंपली ये वाला फीचर यूज करो, फ्री फीचर है, ऐप डाउनलोड करनी पड़ेगी आपको बस, ठीक है। और उसके बाद तब तक बाकी क्वेश्चन सॉल्व करना और उतनी देर में आपको उस क्वेश्चन का भी सोल्यूशन मिल जाएगा, ठीक है। और गाइज बहुत अच्छी चीज़ है कि अब आप Unacademy पे फ्री क्लासेस के थ्रू पढ़ सकते हो। डेली बहुत ज़्यादा लाइव क्लासेस होती हैं वहाँ पे बोर्ड एग्जाम्स की प्रिपरेशन के लिए। बस आपको एक इनवाइट कोड चाहिए होगा, तो मैं आपको अपना इनवाइट कोड बता देता हूँ, HS19। तो कभी भी Unacademy पे आप कोई भी फ्री फीचर यूज़ करते हो तो आपको एक कोड की ज़रूरत पड़ती है, तो ये कोड याद रख लेना HS19। ये वाला कोड यूज़ करके आप सारे फीचर्स अनलॉक कर सकते हो और आप फ्री क्लासेस भी देख सकते हो। आपका फ्री प्लान अनलॉक हो जाएगा और कुछ क्लासेस का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाला, उसको ज़रूर चेक करना। Now let's look at the format. अब फॉर्मेट क्या है, तो सबसे पहले हम बात करते हैं सेंडर्स एड्रेस। सबसे पहले सेंडर्स एड्रेस आएगा, ये उस पर्टिकुलर पर्सन का एड्रेस आएगा जो ये लेटर लिख रहा है, ठीक है। अभी जब हम सॉल्ड एग्जाम्पल करेंगे तो क्लियरली बता दूंगा लिखना कैसे। फिर लाइन छोड़ के आपको लिखनी है डेट, ठीक है, आप डेट लिख सकते हो और हाइफन स्लैश डाल के डेट नहीं लिखनी है, प्रॉपर आपको डिजिट्स, फिर मंथ का नेम और फिर ईयर, फिर लाइन छोड़ के रिसीवर्स एड्रेस। सो रिसीवर एड्रेस मतलब द एडिटर, न्यूज़पेपर का नाम और नीचे आपकी सिटी, ठीक है। तो वो आपको रिसीवर्स एड्रेस लिखना है थ्री रोज में। उसके बाद आपको सैल्यूटेशन लिखनी है। अब देखो ये काफ़ी कंफ्यूजन रहती है कि सब्जेक्ट कहाँ पे लिखना है, ठीक है, तो दोनों ही करेक्ट करेक्ट है। अगर आप सब्जेक्ट पहले लिख देते हो सैल्यूटेशन से, दैट इज आल्सो करेक्ट, और अगर आप बाद में लिखते हो तो भी ठीक है। अगर आप कुछ अच्छे बुक्स देखोगे, ठीक है, तो सब्जेक्ट सैल्यूटेशन के बाद लिखा जाता है। मैं भी हमेशा सब्जेक्ट सैल्यूटेशन के बाद लिखता हूँ, बट आजकल काफ़ी स्कूल्स में, ठीक है, सब्जेक्ट सैल्यूटेशन से पहले लिखवाया जा रहा है। तो जो भी फॉर्मेट आपके स्कूल में फॉलो हुआ है आप उसको फॉलो कर सकते हो। तो सैल्यूटेशन लिखो, फिर सब्जेक्ट लिखो, इस तरह से हेडिंग डाल दो सब्जेक्ट की, और उसके बाद जो भी आपका सब्जेक्ट होगा कैची होना चाहिए। सब्जेक्ट पढ़ के एक्चुअल में एडिटर को पता चल जाए कि आपने किस टॉपिक पे लेटर लिखा है। सब्जेक्ट को अंडरलाइन करके आप फुल स्टॉप लगा दोगे।
उसके बाद आपका स्टार्ट होगा इंट्रोडक्टरी पैराग्राफ। तो मैं आपको इंट्रोडक्टरी पैराग्राफ की कुछ लाइंस बता देता हूँ, बाद में आप उसको क्वेश्चन के हिसाब से लिख लेना। Through the columns of your esteemed newspaper I wish to draw the attention of the readers towards. आगे जो भी आपका इशू क्वेश्चन में हाईलाइट किया हुआ है वो आप इसको इसके आगे लिख देना। उसके बाद आपका पैरा टू आता है जिसपे आप सारी डिटेल्स लिखोगे कि आप बेसिकली जो भी आपका क्वेश्चन में गिवन है उसको आप एक्सप्लेन करोगे। सो we will discuss कि कैसे करना है अभी सॉल्ड एग्जाम्पल में। और उसके बाद अब आपका पैरा थ्री आता है। तो ये पैरा थ्री वाली लाइंस जो हैं, ये सेंटेंसेस हैं, इसको लर्न कर लो, इसको एज it is her letter में लिख देना। I therefore request you to publish this letter in the letter to the editor column so that citizens are made aware of their responsibilities. तो ये सेंटेंसेस लर्न कर लो, तो कभी भी कोई भी लेटर आता है आपको एडिटर का तो थर्ड पैराग्राफ आप एज इट इज ये लिख सकते हो। फिर लाइन छोड़ के you have to write thanking you, then leave a line yours faithfully या ट्रूली, और आपको अपना नेम लिखना है। चलिए अभी सॉल्ड एग्जाम्पल देखिए LETTER TO THE EDITOR का। Write a letter to the editor of a daily newspaper complaining about the, अब समझते हैं किस इशू पे लेटर लिखना है। Construction work on your road in the middle of monsoon season. Basically आपको लिखना है कि भाई मानसून सीजन चल रहा है और रोड के मिडल में कंस्ट्रक्शन वर्क चल रहा है, causing inconveniences to the people of a locality. तो बेसिकली आप यहाँ पे म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन को अवेयर करना चाहते हो, म्यूनिसिपैलिटी को अवेयर करना चाहते हो कि उनको चेक करना चाहिए कि ऐसा कंस्ट्रक्शन का work middle of the road में ना चले। और यहाँ पे आपको अपना नेम भी गिवन है, you are Sudha slash Sunil, और एड्रेस भी गिवन है, a resident of Friends Colony New Delhi. ठीक है, थोड़ा सा और एड्रेस इसमें ऐड कर देंगे, हाउस नंबर वगैरह। ठीक है, तो चलो लिखते हैं लेटर। तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले senders address, house number 42 Friends Colony New Delhi. Line छोड़ के फिर डेट लिखिए, आप कोई भी डेट लिख सकते हो, मैंने रैंडमली कोई डेट लिख दी 10 दिसंबर 2020। उसके बाद लाइन छोड़ के रिसीवर्स एड्रेस। रिसीवर्स एड्रेस क्या होगा गाइस, तीन रोज में लिखना है, पहले द एडिटर, फिर न्यूज़पेपर का नाम, फिर सिटी का नाम लिख सकते हो न्यू दिल्ली। फिर लाइन छोड़ के आपको लिखना है सैल्यूटेशन सर, या अगर आपके स्कूल में बोला है कि सब्जेक्ट पहले लिखो तो सब्जेक्ट पहले लिख लो। उसके बाद सब्जेक्ट, और देखो यहाँ पे मैंने सब्जेक्ट को अंडरलाइन किया हुआ है, और सब्जेक्ट क्या है, construction work causing us difficulties. तो समझ आ रहा है लेटर से, सब्जेक्ट देख के लेटर के बारे में पता चल रहा है कि कंस्ट्रक्शन वर्क की वजह से जो डिफिकल्टीज हो रही हैं उससे रिलेटेड हमने ये लेटर लिखा है। तो चलो फर्स्ट पैराग्राफ में आपको बता चुका हूं कैसे लिखना है। Through the columns of your esteemed newspaper I wish to inform the municipal authorities, क्योंकि हमें म्यूनिसिपल अथॉरिटी को अवेयर कर रहे हैं। किसके बारे में अवेयर कर रहे हैं, जो क्वेश्चन में लिखा है वही यहाँ पे एक्सप्लेन कर दो। Of the difficulties residents of my locality are facing due to construction and repair work currently happening in a area.
फिर उसके बाद आपका सेकंड पैराग्राफ आएगा। अब सेकंड पैराग्राफ कैसे लिखना है, आप खुद अपने आप को उस सिचुएशन में रख के देखो। सबसे बेस्ट आपको एग्जांपल दे रहा हूँ, और इस तरह से कुछ ऐसे इश्यूज होते हैं जो आपने भी फेस किए होंगे अपने लोकेलिटी में। आप खुद सोचो आपकी लोकेलिटी में बारिश का मौसम है और बीच में कंस्ट्रक्शन वर्क चल रहा है, तो क्या क्या इश्यूज आ सकते हैं। तो चलो देखते हैं कैसे लिखना है सेकेंड पैराग्राफ। सेवेंटी टू एट्टी वर्ड्स में लिख सकते हो। टोटल हंड्रेड टू वन ट्वेंटी वर्ड्स का तो आपका लेटर ही है, ठीक है। सो आप उसी हिसाब से इसको डिवाइड कर दो सेकेंड पैराग्राफ को। The repair work has been ongoing for five weeks and now is falling away behind schedule. कि बोला गया रिपेयर वर्क पाँच हफ्ते से चल रहा है और ये ख़त्म हो जाना चाहिए था, बट अभी तक ख़त्म नहीं हुआ है। And now with the current weather conditions we are facing problems of water logging and flooding in our area, कि पानी काफ़ी कलेक्ट हो रहा है, फ्लडिंग हो रही है एरिया में। Another worry is about the accidents that may cause due to garbage lying around the road. तो आप खुद इमेजिन करो यार, अगर गार्बेज इकट्ठा हो जाएगा कंस्ट्रक्शन की वजह से, पानी का फ्लो प्रॉपर नहीं हो रहा है, तो एक्सीडेंट्स होने के भी डर है और उसके साथ साथ डिजीजेस के भी डर है। तो यहाँ पे मैंने लिखा है diseases cause due to water logging are another one of our concern. So second passage में हमने उस सिचुएशन को पूरा एक्सप्लेन कर दिया। थर्ड पैराग्राफ आपको पता है, मैंने एग्जैक्टली आपको बताया क्या लिखना है, वही लिख देना। I therefore request you to publish this letter in the letter to the editor column so that citizens are made aware of their responsibilities. उसके बाद आपको लाइन छोड़ के थैंकिंग यू लिखना है और उसके बाद लाइन छोड़ के योर्स ट्रूली सुनील। तो इसी तरीके से आप कोई भी LETTER TO THE EDITOR वाला क्वेश्चन बहुत इजीली कर सकते हो। So thank you guys for watching my video. और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ गई है तो इसको लाइक कर दो, कमेंट कर दो, शेयर कर दो। और अगर आप पहली बार मेरे चैनल पे आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और गाइस बेल आइकन भी प्रेस कर देना। और अगर आप मुझे सोशल मीडिया पे फॉलो करना चाहते हो तो सबके लिंक्स नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, तो आप मुझे डाउट पूछ सकते हो Telegram पे, Instagram पे या मेरी ईमेल आईडी पे भी। So thank you guys, have a nice day. जल्दी से मिलते हैं अब एक न्यू वीडियो के साथ।